नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रभाष दोस्तों यदि हम बिहार में ट्रेनों की बात करें तो आपको बिहार के हर बड़े रिल्वे स्टिशन से कोई ना कोई ऐसी ट्रेन देखने को जरूर मिल जाएगी जिसको एक्स्टेंशन किया हो सकता है चाहें हम बात करें बरॉनी से नई दिल्ली के भी चलने वाली हमसफर एक्सप्रेस की जो की पहले चलती तो थी सहरसा से है लेकिन इसे बरॉनी से किया गया और बरॉनी से चलने के बाद एक पार फिर से डिमांड उठ रही है कि इस ट्रेन को सहरसा से चलाया जाए क्योंकि रे लखनों के बीच चलने वाली express train अब दोस्तों यहाँ पर railway ने खुद फैसला लिया है कि इस train को चलाया जाएगा भागलपूर से दोस्तों क्यों ऐसा फैसला लेना पड़ा और कब से यह train भागलपूर से चलेगी आज हम इसी पर बात करेंगे लेकिन दोस्तों उससे पहले में चाहूँगा कि यदि आपने चलोंग सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलोंग सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर दें और आप भी हमें कॉमेंट करके बताएं कि क्या बरौनी लखनों एक्सप्रेस का भागलपूर तक विस्तार होना चाहिए दोस्तों यहाँ प पर इस प्रपोजल में इस टेन की जो विस्तारिट टाइम अवधी है वो भी बताई गई है जिसके मुताबिक यह टेन सुबा में तकरीब आठ बस के पांच मिनट पे बरौनी पहुचेगी आठ दस में यह टेन बरौनी से खुलेगी और दिन के करीब बारा बस के पैतालिस मिनट पे भागलपूर से खुलेगी और रात के करीब आठ बस के पंदरे मिनट पे बरौनी पहुचेगी और आठ पचिस में यहां से निकलेगी यानि कि इस टन की टाइम अवधी में कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा और ये टन आराम से भागलपूर तक एक्टन हो सकती है और दोस्तों इस प्रपूजल के अप्रूवल होने के जो चांसे से वो काफी जादा है क्योंकि इस पे किसी की भी आपती नहीं है यानि कि सब के सब राजी है दोस्तों मुझे आचाहे क्या आपको सारी इंफर्मेशन मिल गई होगी वीडियो लगी हो तो वीडियो को ला जाहे है जाहे है जाहे है